देश में कुरोना वाइरस के मामले बढ़ते जा रहे हैं इस बीच जान्ज करने पहुचे डॉक्टरों और पुलिस पर लकातार हमलों की खबर सामने आ रही है इसे कड़ी में इन दोर के ताट पटी बाखल में मेडिकल टीम पर हमला करने वाला आरोपी जावेद गिरफतार किया जा चुका है इससे पहले भी जावेद गिरफतार हो चुका है दरसल हमलावरों में शामिल जावेद कुरोना वारस से पॉजिटिव पाया गया था जिसके बाद उसको जबलपूर मेडिकल कॉलेज में रखा गया था जहां से वो कल फरार हो गया था मेडिकल टीम के हमलावर और कोरोना पॉजिटिव जावेद के फरार होने से हड़कम मच गया जिसके बाद प्रसाशन ने जावेदी गिरफतारी पर 25,000 का इनाम भी रखा था आपको बता दे कि 2 अप्रेल को ताट पटी में कॉरोना संक्रमितों की जांच करने पहुची मेडिकल टीम पर लोगों ने पत्थराख किया था उपद्रवियों ने हमला कर बैरिकेड्स भी तोड़ दिये थे बड़ी मुश्किल से मेडिकल टीम में परी जान बचा कर भागी थी न्यूस जैस